हलो मित्रों, जैमातादी, दोस्तों आप लोगों को बताना चाहूंगा कि जनबरी 2024 के महीने में ये तीन घटनाएं आप लोगों के जीवन और जिंदगी की रूप रेखा को बदलने वाली हैं, जी हां मित्रों, जनबरी 2024 के महीने में तीन ऐसी घटना आपके जीवन में होने वाली हैं जिसको जानना आपके लिए काफी आवस्चक है जो तिसास्त्र की माने तो ऐसी तीन घटनाएं होंगी जिनसे कि आप लोगों के जीवन में जितने भी सुकसमरदी को आप पाना चाहते हैं उन्हों सभी को प्राप्त करके उन्हों सभी समस्याओं से शुटकारा पास समझना चाहिए मत्रों यनवरी 2024 का यह पहला महीना है और यह आप लोगों के जीवन की जितने भी समस्याएं हैं उन्हों सभी समस्याओं से आप ख़ब को छुटकारा मिलेगा अगर आप अकेले हैं तो इस वीडियो को पूरा देखें अन्य था आप इस वीडियो को यहीं इसकीब कर सकते हैं क्योंकि इस वीडियो में बताई जाने वाली जानकारी आपके जीवन से जुड़े उन तमाम रहस्यों के बारे में हैं जिसको सिर्फ और सिर्फ आपको ही जानना सुनना और समझना चाहिए तो मत्रों वीडियो को आकरी तक देखिएगा चलिए आपको बताती हैं सारी जानकारी उससे पहले वीडियो को लाइक करगे चैनल को सब्सक्राइब आवस्य कर लें ताकि रोजाना रासीफल आपको समय से मिल सके और आप आने वाले दिनों को बहत्तर बना सकें मत्रों जनवरी के शुरुआत में आपको आर्थिक लाप मिलेंगे और धर परिवार में खुश्यों का माहौल बना रहेगा आप अपने निवास अस्थान को बदलने का विचार बना सकते हैं आपके मन में ऐसे विचार आएंगे जिनसे कि आप अपने निवास अस्थान को बदल सकते हैं परिवार के लोगों या मित्रों के साथ निवेश कर सकते आपके मन्चाहि एक्छा पूरी होने के योग बन रहे हैं, आप कोई जमीन या मकान खरदने का विचार बना सकते हैं, धन संबंदी मामलों में आपको बहुत ज़्यादा लाभ मिलने वाला है, मित्रों आप लोगों को बताना चाहेंगे कि आप लोगों के जीवन में जो परि यकीन करते हैं, जिस पर जानो जी आप लगा देते हैं, जिस पर आप सबसे ज़्यादा प्रेम करते हैं, वही आप लोगों के साथ दगा करता है, वही आप लोगों के साथ आपको प्रिसानी का कारण बनाता है, मित्रों ऐसे में जनवरी के महीने में आप लोगों के जीवन में बहुत बड़ी खुशकबरी आपको मिले की और जो आप लोगों के साथ दगा कर रहे हैं उन लगों को सदा मिले वाली हैं आप हमें बताईएगा कि आप जिस पर ज़्यादा यकीन करते हैं वह आपको धोका देता है या नहीं वह आपको दुख देता है या नहीं जरूर बताईएगा आपके जो करीबी हैं वही लोग आपके जीवर में अधिक कश्ट पहुंचाते हैं दोस्तों ऐसा भी देखा गया है कि कई बार आप से कई लोग तमीज से बात नहीं करते हैं आपको इज़त तक नहीं देते हैं जो लोग आपको मान सम्मान नहीं देते हैं आपक तो आप लोगों की मन्चाही एक्षपूरी होने के योग बन रहे हैं। कमेंट बॉक्स में जरूर कमेंट करके बताईएगा कि क्या मैं गलत बोल रहा हूं। आप कोई जमीन या मकान खरिदने का इस महीने विचार कर सकते हैं। धन समंदी मामलों में आपको बहुत ज़्यादा लाब मिलने वाला है। सभी वरवर्तन आपके अनुकूल रहेंगे, आपके लिए नई खुस्यों को लाएंगे। आपको आर्थिक लाब के नए नए अवसरफी प्राप्तों होंगे। निजे जीवन में चल रही समस्याओं का समधान होने वाला है। आप परिवार के सदसों के साथ हसी खुसी से समय वैतित करेंगे। आपका वहवार अच्छा रहेगा। जिससे आपको लाब मिलेंगे और जीवन में सभी प्रिकार के दुखों का नास होगा। इसके साथ साथ आपके वीतिय अस्तितियां भी काफी अच्छी रहनी वाली हैं। संतान की और से आपको सुब समाचार मिलने के समभावना है। आपको बताना चाहेंगे कि आप अपने गुसे वाली प्रिवर्ति को सांथ बनाए रखें। क्योंकि गुसे में आप काफी हद तक बहुत कुछ ऐसा कर जाते हैं जिसके बाद आपको पस्ताना पड़ता है। आपको बताना चाहेंगे कि जनवरी के महीने में आपको खूब सारी खुसियां और जादा से जादा समपत्ति मिल सकती हैं। आप अपने समपत्ति में वैपार में तथा कारिशत्र में बुढ़ोत्री कर सकते हैं। बिजनस में आपके विर्दी होगी और रुकेवे धन भी आपके जरूर मिलेंगे। आपको अब खुसियां मिलने वाली हैं, आई के मजबूत सादन भी मिलने वाले हैं। क्यूंकि राहू और केतु महराद आप लोगों के जीवर में धन की वरसा करने वाले हैं। और इसी के साथ भगवान सनिदे भी आप लोगों के जीवर में धन की कमी को दूर करने वाले हैं। माता लक्षमी आपके घर में परिवेस करने वाली हैं, जिनके पास धन की कमी है, उन्हें काफी अच्छे धन की सोगात मिल सकती हैं, तथा आपके जीबर में जिस भी प्रकार की समस्था हैं, चाहे आप आर्थिक स्तितियों से गुजर रहे हों या पिर किसी ऐसे प्रस्तितिय समय से पूरा करेंगे मित्रों आप लोगों को कुछ नए अनुभवी मिलने के योग बन रहे हैं आप अपने कारिस्तल में दिन दूगनी, रात जोगनी, तरक्की हासिल करते हुए नए कृतिमान को अस्थाबित करेंगे आपके पूरानी योजनाएं इस समय पूरी होती भी दिखाई दे रही है मित्रों तरक्की के कई नए रास्ते खुलने वाले हैं और आपको बताना चाहेंगे कि आगे जो जानकारियां मैं बताने जा रहा हूँ उसे सिर्फ और सिर्फ एकांट में अकेले होकर और अपने दिमाग को इस्तिरगर के सुनिये समझिये और बताई गई जानकारी को अपने अंदर इंप्लिमेंट करने की अवस्य कोस्त करें तथा इसे दूसरों के साथ बिलुकुल भी साजर न करें मित्रों आपको बताना चाहेंगे कि आप किसी काम से जीवन साथी के सला ले सकते हैं आप अपने गुप्त रूप से रखे हुए वेतन को इस समय प्रकट कर सकते हैं धन को प्रकट कर सकते हैं आपको बताना चाहेंगे कि भगवान कुबेरदेव की सबसे जादा आप लोगों के उफर कृफ़ा बने रहेगी और ऐसे में जो भी आप लोगों के जीवन में पस्ट कष्ट है पैसो से जोड़ी वो दूर होंगी जिनसे कि आपके जीवन में सीधे सीधे आप अपने जीवन प्रवक पूरे होंगे आर्थिक पक्ष भी पहले से काफे बहतर रहेगा जो लोग पिरुजगार हैं उनको रोजगार से जुड़ने का आफसर मिलेगा आर्थिक मुनाफ़े मिलने के योग हैं जमीन जायदाद से संबंदित मामलों में आपको कोई बड़ी सफलता हासिल हो माई की नई योजनाई सफल होंगी जीवन साथी के सलावी आपके लिए फायदमन्द सावित होंगी वच्चों के तरक्की से आपका मन परसंद रहेगा और अधूरी एक्षाओं को आसानी से पूरा कर सकते हैं मित्रों हर शित्र में आपके किस्मत का पूरा स्योग मिलने ही आपको जनवरी के महीने में जीवन के सारी अधूरी मनो कामनाई पूरी होंगी कोसिस करने वालों के कभी हार नहीं होती अगर आप मन लगाकर लगातार प्रियास करेंगे तो आपको सफलता अवस्य मिलेगी आपको बताना चाहेंगे कि आप अपने स्वास्त का विसेश क्योंकि स्वास्त को लेकर इस महीने कामकाज अधिक रहेंगे जिसकी वज़ाँ से स्वास्त को लेकर लापरवाही बिलकुल भी न करें लवलाइफ से लेकर बैपार नोकरी में बड़ी सफलता हासल होंगी भगवान सनी महराज की गिर्पा आपके उपर सवसे अधिक रहेगी जिसकी वदोलत आप काफी अच्छे तरक्की पा सकते हैं आपको लोगों के बीच जाने का मौका मिलेगा सनी देब भगवान आप लोगों पर महरबान हो रहे हैं और आपको इस महीने काफे खुस्यों की बरसाथ करने वाले हैं आपको बताना चाहेंगे कि आप लोगों के जीवन की हर प्रकार की प्रसानी दूर होने रगे की आप करियर को महान उचायों पर ले जाने के लिए कई अफसर ढूंड सकोगे, आपके सारी मनो कामनाई पूरी होंगी, आप एक हर एक छोटा से छोटा एक्षा को सर्वपरी कर सकोगे, अगर आप सिंगल हैं, तो आपके जीवन में प्रेम का परवेश होने वाला है, प्रेम में भी आपके एक्षा बढ़ेगी, आप अपनों का और अपने छोटों का सम्मान करें, बड़ों का इज़्यत करें, और यदि आप किसी परिसानी से जुड़ रहे हैं, तो अगर आप कि अच्छा प्यार पाने के लिए, यह महीना आपका सहयोग करने वाला है, मित्रों, आप लोगों को बताना चाहेंगे, कि आप लोगों के जीवन में, अब भगवान सनिदेव का आशिरवाद मिल चुका है, और भगवान सनिदेव जिस पर भी एक बार परसन न हो जाते हैं, मित्रों, अक्सर ऐसा आप लोगों ने देखा होगा, कि आप जिस पर भी जादा भरुसा करते हैं, वही आप लोगों के साथ धोखा देता हैं, आप अपने जीवन में अक्सर ऐसा देखा होगा, कि आप जिस पर कभी यकीन नहीं कर सकते थे, कि वह आपके साथ धोखा दे सक फैसले पर जाने वाले हो और नया करने वाले हो कारिशित्र से लेकर बैपार बैविसाय तक में आपको भारी सफलता मिलने का योग बनी वाला है मित्रों आप लोगों को देखें बार बार आप लोगों को प्रिसानियों का सामना करना पड़ता है कई कश्ट भी छेलने पड़ते हैं और बहुत सारे ऐसे जातक हैं जो हमसे लगातार सवाल करते हैं कि इतनी मेहनत करने के बाद भी हमें सफलता प्राप्त क्यों नहीं हो रही हैं। हमारे पास धन संपत्ति क्यों नहीं आ रही हैं। हमारे काम धंदे ठप पड़ गये हैं। नए काम धंदे भी सुरू करते हैं पर उने में भी अच्छे संकेत प्राप्त नहीं हो रहे हैं। वहाद सारी समस्याएं आरही हैं और बहुत सारी ऐसे जातक हैं जो की उम्र हो चुकी हैं पर नोकरी नहीं लग रही हैं। बेरुजगारे से बहुत परिसान है, पारिवारिक महौल भी अच्छा नहीं चल रहा है, परिवार में बहुत अधिक नकारात्मकता है, लवलाई भी विलकुल बरबाद हो गई है, क्या इसका कारण है, इसकी परिसानी क्या है, इन सभी के बारे में आप लोगों के जीवन की स किसा होगा कि लोग आपको अक्सर धोखा दे जाते हैं जी हां धोस्तों हम जानते हैं धोखा कहाने के बाद आपको कैसा लगता है उसपर यद intelligentении कोई तो वह सहन करने के योग भी नहीं होता तो दोस्तों इसलिए अब आपको हम बताने जा रहे हैं कि कौन सी वह गलती है जो आप बार-बार दुहराते हैं तो सबसे पहले गलती है कि आप अपने घर के आसा पास नकरात्मक बातावरन को बना कर रखते हैं नकरात्मक बातावरन हमेशा नकरात्मक जी जो को ही आकरसित करता है इसलिए आप हमेशा ही परिसानी से गिरे रहते हैं आप बताईएगा कमेंट में कि क्या मैं गलत कह रहा हूं क्या मेरी जो ये भविस्यवानी है ये गलत है क्या बताईएगा जरूर कि क्या आप लोग अभ भक्ति भाव के साथ भगवान की पूजा भी करते हूं और आप लोगों के जीवन में कई नेगेटिव उनर्जी और एका से एक दुस्मन खड़ी हो जाते हैं आपके परोसी आपसे जलते हैं आपके अपने भी आपसे गई रिष्टिदार जलते हैं ऐसा नहीं हो रहा है जरू भगवान सनीदेव दूर करने वाले हैं वह सच्ची सरथा के साथ भगवान सनीदेव की पूजा उपास inc करें वित्रों साथ ही माता भद्रकाली के सच्चे भक्त पूरी भक्ती भाव के साथ मैं तो कहूंगा कि जो भी इस वीडियो को देख रहे हैं वह अगर अपनी प्रिसानी से निकलना चाहते हैं जीवन में कुछ पड़ा करना चाहते हैं तो माता भद्रकाली के भक्त पूरी भ कश्टो को दूर करो माभधरकाली मेरी रक्षा करो भक्ति भाव के साथ कमेंट बॉक्स में जरूर कमेंट कर दीजेगा और विडियो को एक प्यारा सा लाइक जरूर कर दीजेगा माभधरकाली आप लोगों के उपर हमेशा किरुपा बनाए रखेंगी और जिनके भी साथ दुगा का सहारा होता है उसका कोई भी बाल बाका नहीं कर सकता इसलिए दोस्तों आप लोगों को कमेंट बॉक्स में जरूर जैमाभधरकाली लिखनी है तथा अगर आप लोगों के जीवन में अगर आप जानना चाहते हो कि आखिर किस वज़ा से आपके जीवन में धन नह पत्ती को लेकर कोई जादू टूना कर रखा है या किसी की पूरी नजर लग गई है या आपके किसमत ही खराब चल रही है अगर आप इन सभी विस्यों पर वीडियो चाहते हो तो आप हमारे चैनल पर जाकर वीडियो की लिष्ट पर जाकर आप देख सकते हो कि आप लोगो कोन सी औरत है जो कि सबसे जादा आपको सच्चा प्यार करती है और इसी के साथ आपको यह भी बताया है कि कौन से ऐसी महिला है जिसके साथ अगर आपको साथ मिल जाये तो वह आप लोगो को करुरपती बना देगी रंक से राजा बना देगी तो दोस्तों उन सभी वीडिय करके उस वीडियो के बारे में बताऊंगा उस टॉपिक के बारे में वीडियो बनाने में मेहनत लगती है इसलिए आप लोगों से अनुरोध है कि वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करके हमारे साथ जूड़ जाईए ताकि आपको हर छोटी से छोटी जानकारी भविश्य को लेकर सबसे पहले पता हो सके मित्रो इस वीडियो में बस इतना ही मैं मिलता हूँ आप चे और ज्यानवर्दक नई वीडियो में तब तक आप खुश रहिए अपनों का और अपना ख्याल रखिए जैमविंदुवासनी